हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे one rank one pension पे जो एक जुलाई से arrear के ऊपर जो अपडेट आ रहा है उसके बारे में बात करेंगे। सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए अभी एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है और भूतपूर्व सैनिकों को जो है कितना arrear मिलेगा एक जुलाई 2019 से, उसके ऊपर एक नया नोटिफिकेशन आया है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। और चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों देख सकते हैं arrears of O R O P from July 2019 to June 2022। जो जुलाई 2019 से लेकर जून 2022 तक कितना arrear मिलेगा, और ये इंडियन एक्स सर्विस मूवमेंट की तरफ से है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Supreme court की तरफ से जो अभी लेटेस्ट डिसीजन आया उसमें जो है तीन महीने के अंदर a few arrear sheets are in circulation in various mediums of social media, there is a need to quickly put out correct arrear sheets. तो करेक्ट arrear शीट्स की बात, बात की गई है। सिपाही Y G P fifteen years of service has been shown arrear of rupees fifty one thousand to June 2022, whereas actual arrear works out as under the sum type of retiree सिपाही। <clears throat> तो आप देख सकते हैं अगर सिपाही की बात करें तो 2002 से लेकर 2019 तक जो है <clears throat> एज पर ppo अटैच्ड ये होगा, और difference in basic per month 4196। तो इसका कैलकुलेशन का भी arrear का फॉर्मूला दिया गया है। ये 50,352 जो डिफरेंस आ रहा है 4196 का, उसको और 12 से मल्टीप्लाई करें तो 50,352 आ रहा है, और जून 2022 तक करें तो एक लाख इक्यावन हज़ार छप्पन रुपये बन रहे हैं अगर तीन साल से मल्टीप्लाई करते हैं। दोस्तों ये था arrear का कैलकुलेशन जो कि अभी इंडियन एक्स सर्विस मूवमेंट की तरफ से दिया गया है, और एक बार फिर से रिक्वेस्ट किया गया है कि इसका जो है सही जो कैलकुलेशन है वो शेयर किया जाए, जिससे कि सबको कितना arrear मिलेगा उसका क्लियर हो सके। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए one rank one pension से रिलेटेड। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.